सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। आज हम जिस लेसन के बारे में पढ़ेंगे, जानेंगे या चर्चा करेंगे, उसका नाम है स्वर। इसको पढ़ने से पहले या इसके बारे में चर्चा करने से पहले हम, मैं एक बार एक नज़र जो हमने इससे पहले जो लेसन किए उन पर डालना चाहता हूँ। सबसे पहले हमने संगीत किया, तो आप देखेंगे संगीत के बाद जो लेसन था वो था ध्वनि। ध्वनि के बाद जो <clears throat> lesson हमने किया वो था नाद। नाद के बाद जो हमने किया वो था श्रुति। श्रुति के बाद जो लेसन आज हम पढ़ेंगे वो है स्वर। तो आप देख पा रहे हैं ये यह एक चयन प्रक्रिया है। सारा जो हमारा बेस है वो है संगीत। हमारा सब्जेक्ट भी संगीत है और हमें जो पूरा ज्ञान प्राप्त करना है जिस चीज़ के बारे में वो भी संगीत है। सबसे पहले हमने इसके बारे में जाना था कि संगीत क्या होता है, कला होती है, कैसी कला होती है, सारी डिटेल इसके बारे में जानी। फिर वहाँ से स्टार्ट होता है कि ये बनता कैसे है संगीत। तो जो सबसे पहले जो प्रक्रिया शुरू होती है वो ध्वनि से शुरू होती है। सबसे पहले हमने ध्वनि के बारे में पता किया कि ध्वनि कैसी होती है, कितने प्रकार की होती है। उसके बाद हमने नाद के बारे में जाना कि नाद किसे कहते हैं। हर मधुर ध्वनि को संगीत की परिभाषा में नाद कहा जाता है। नाद से हमें मधुर ध्वनि का अर्थ पता लगता है या ये पता लगता है कि संगीत में केवल मधुर ध्वनि की ही ज़रूरत होती है। उसके बाद हमने श्रुति के बारे में पढ़ा। श्रुति के बारे में हमने जाना कि <clears throat> वह मधुर ध्वनि वह मधुर ध्वनि जो स्पष्ट सुनी जा सके। स्पष्ट मतलब बहुत साफ सुथरी, जिसको सुनते ही समझ आ जाए कि हम कैसी आवाज़ सुन रहे हैं, क्या यह आवाज़ मीठी है, क्या यह आवाज़ कर्कश है, मतलब उस आवाज़ की एक्सप्लेनेशन उसके अंदर ही खुद हो। ऐसी ध्वनि जो स्पष्ट सुनी जा सके तथा वो एक दूसरे से ऊंचाई पर स्थित हों। एग्जाम्पल के लिए आप सबको पता है कि सारे गामा पाधा निसा संगीत के सात स्वर होते हैं, जिनके बारे में आज हम पढ़ेंगे। एक बार ऐसे ही प्रैक्टिकली मैं आपको बता देता हूँ कि ऊंचाई और नीचाई का मतलब क्या है यहाँ पे। जैसे सपोज कीजिए कि एक ध्वनि जो स्पष्ट सुनी जा सके तथा वो सारी मधुर ध्वनियाँ जो एक दूसरे से ऊंचाई पर हों। तो जब हम सारे गामा बोलते हैं तो आप समझ सकते हैं कि मान लिया मैं बोलता हूँ सा, मैंने अपने गले से एक ये ध्वनि उत्पन्न की सा, अब आप देखना ऊंचाई पे कैसे जाएँगे। सा सा रे गा मा पा धा नी सा। आवाज़ जब मोटाई से, आवाज़ जब मोटी की तरफ से पतली की तरफ जाती है, यानी शार्प होती है, मोटाई से उसके पतलेपन की तरफ जाती है, उस दिशा में जब हम जाएँगे तो उसे आवाज़ की नीचाई, ऊंचाई कहेंगे, सॉरी ऊंचाई कहेंगे। लेकिन जब सा सा नी धा प मा, जब हम आवाज़ के शार्पपन से मोटाई की तरफ आते हैं, जहाँ पर आवाज़ मोटी हो जाती है, हमारे गले से मोटी ध्वनि उत्पन्न होती है, तो हम उसे आवाज़ की नीचाई कहेंगे। तो यह आवाज़ का ऊंचा और नीचापन होता है और इसी एक <clears throat> पैरामीटर पर ये सारी चीज़ें सेट होती हैं। तो श्रुति के बारे में हमने जाना, वो मधुर ध्वनियाँ जो एक दूसरे से अलग हों तथा स्पष्ट सुनी जा सकती हों और एक दूसरे से ऊंचाई पर स्थित हों। उसके बाद हम पढ़ेंगे कि यहाँ पर हमने 22 ऐसी ध्वनियों के बारे में जाना था कि 22 ऐसी ध्वनियाँ होती हैं जो एक दूसरे से ऊंचाई पर स्थित होती हैं। लेकिन 22 के 22 ध्वनियों के ऊपर गाने बजाने की कठिनाई को देखते हुए विद्वानों ने फिर जो और रिसर्च की, जो खोज की, उसके बाद उन्होंने कुछ ऐसी ध्वनियाँ निकाली जो सबके लिए सीखनी आसान थी, जिन पर आसानी से गाना बजाना भी हो सकता था और जो बहुत अत्यधिक मात्रा में मीठी भी हैं और जिन पर ठहरना संभव है किसी भी इंसान के लिए और जिनको सीख पाना भी आसान है। ऐसी ध्वनियों को ही विद्वानों ने फिर स्वर की संज्ञा दी। तो आज हम जिस लेसन के बारे में पढ़ेंगे उसका नाम है स्वर। तो ध्यान से देखिए, स्वर किसे कहते हैं। वह मधुर ध्वनि, पहले तो हम यहाँ नाद की डेफिनेशन को ले लेते हैं। वह मधुर ध्वनि जो जिसकी आंदोलन संख्या नियमित व स्थिर होती है उसे नाद कहते हैं, अर्थात मधुर ध्वनि कहते हैं। फिर श्रुति पे आते हैं। वह मधुर ध्वनि जो स्पष्ट सुनी जा सकती हैं तथा एक दूसरे से ऊंचाई पर स्थित होती हैं, ऐसी ध्वनियों को हम श्रुति कहते हैं। फिर श्रुति के बाद आता है स्वर। स्वर किसे कहते हैं? अब यहाँ देखिए कि वह संगीत उपयोगी मधुर ध्वनि जिस पर गाना बजाना संभव हो सकता है, ऐसी मधुर ध्वनियों को हम स्वर कहते हैं। पंडित सारंगदेव ने अपने ग्रंथ संगीत रत्नाकर में जो स्वर की संज्ञा दी है, उन्होंने दर्शाया है कि श्रुति के तुरंत बाद उत्पन्न होने वाला नाद, नाद अर्थात मधुर ध्वनि, उत्पन्न होने वाला नाद ही स्वर कहलाता है। आपने श्रुति का चैप्टर पढ़ा है, समझा भी है, और आज जो मैंने पिक्स अपलोड की हैं आपके नोट्स की, उसमें श्रुति का एक श्रुति विभाजन भी है, जिसमें आपको दो डायग्राम बने हुए दिखेंगे। आपको वो दोनों श्रुति के पार्ट में ऐड करने हैं। उसके बाद हम स्वर की तरफ चलेंगे। तो आइए देखिए स्वर के, स्वर के बारे में कि वह संगीत उपयोगी मधुर ध्वनि जिस पर गाना बजाना हो सके उसे हम स्वर कहते हैं, और सुनने वाले के मन को खुश कर सके उसे हम स्वर कहते हैं। अब संगीत में आप सबने सुना है कि स्वर सात प्रकार के होते हैं, लेकिन सबसे पहले क्या है कि स्वर दो प्रकार के होते हैं। हमारे पास जो स्वर हैं वो दो प्रकार के हैं संगीत में, एक शुद्ध स्वर और एक विकृत स्वर। सबसे पहले हम शुद्ध स्वर के बारे में जानेंगे। शुद्ध स्वर कौन से होते हैं? जो स्वर अपने निश्चित स्थान पर ही गाए व बजाए जाते हैं हमेशा, या जो ध्वनि हमेशा अपने निश्चित स्थान पर ही गाई बजाई जाती है, वह अपने निश्चित स्थान से कभी ऊपर या नीचे नहीं गाई बजाई जाती, ऐसी ध्वनि को हम शुद्ध स्वर कहते हैं। और हमारे पास संगीत में शुद्ध स्वर के एग्जाम्पल हैं जो वो ध्वनियाँ हैं सात, सा, रे, गा, मा, पा, धा और नी। ये सातों ध्वनियाँ जो हैं ये शुद्ध स्वर कहलाते हैं। ये अपने अपने स्थान से कभी भी ये ध्वनियाँ हिलती नहीं। जब भी इनको गाया व बजाया जाएगा तो ये अपने निश्चित स्थान पर ही गाई व बजाई जाएंगी। इसके अपोजिट आता है विकृत स्वर। वह ध्वनियाँ जो अपने स्थान से, अपने निर्धारित स्थान से ऊपर या नीचे गाई व बजाई जा सकती हैं, ऐसी ध्वनियों को हम विकृत स्वर कहते हैं। और हमारे पास संगीत में विकृत स्वर हैं पांच। कौन कौन से? रे, गा, धा, नी और मा। अब हमारे पास ये कितने हैं? पांच। और ये टोटल कितने हैं? सात। तो टोटल कुल मिलाकर हमारे पास कितने स्वर हो गए? बारह। हमारे पास संगीत में शुद्ध और विकृत दोनों रूप मिलाकर जो स्वरों की संख्या होती है वह होती है बारह, जिसमें से शुद्ध स्वर जो होते हैं वह होते हैं सात, और जिसमें से तीव्र स्वर सॉरी विकृत स्वर होते होते पाँच।
इस प्रकार कुल मिलाकर हमारे पास संगीत में सात स्वर हो जाते हैं। लेकिन देखने के बाद यहाँ पर क्या है कि शुद्ध स्वर सात होते, विकृत पाँच होते हैं, लेकिन हमारे पास विकृत स्वर के भी दो रूप होते हैं। इसके भी दो प्रकार होते हैं। एक होता है कि कोमल विकृत और एक होता है तीव्र विकृत। तीव्र का अर्थ होता है तेज, कोमल का अर्थ होता है सॉफ्ट या नर्म। तो यहाँ पर ध्वनि के इन दोनों मीनिंग्स को हम ध्वनि में कैसे ऐड करते हैं, संगीत में कैसे इन चीज़ों को ऐड किया गया वो आप देखना। विकृत स्वर हमारे पास है कुल पाँच और विकृत स्वर के भी दो रूप हैं, कोमल और तीव्र। मैं आपको यहाँ पर एक छोटा सा डायग्राम बनाकर समझाने की कोशिश करता हूँ कि कोमल और विकृत क्या सिस्टम है। ये देखिए आप, मान लिया ये हमारे पास, ये हमारा एक इंसान का गला मान सकते हो आप, जहाँ से हम आवाज़ उत्पन्न करते हैं। उसके बाद यह हमारा मिड पॉइंट है, जहाँ पे हम नॉर्मल भाषा में सबसे बातें करते हैं, जिसमें आप लोग भी सब अपनी बातें रखते हैं। यह एक उसका पर्टिकुलर स्टैंडर्डेबल मिड पॉइंट है। अगर हम इससे नीचे आएंगे तो हमारी आवाज़ मोटी होती है, अगर हम इससे ऊपर जाएंगे तो हमारी आवाज़ पतली होती है। तो यहाँ आएंगे तो आ, मतलब शार्प होती है, तेज, और यहाँ आएंगे तो धीमी होती है, स्लो। अब देखिए कोमल विकृत और तीव्र विकृत। जो स्वर अपने निर्धारित स्थान से हमेशा नीचे बोले जाएं उनको हम कोमल विकृत स्वर कहते हैं। मान लिया ये रे स्वर है, गा स्वर, धा स्वर है, ये मान लिया इनका जो स्टैंडर्डेबल साइज है शुद्ध शुद्ध रूप में ये यहाँ पर है स्थित, ये यहाँ पर स्थित है। ये सा मान लेते हैं हम, सा के बाद ये रे की तरफ ऊपर की तरफ जाएगा तो ये इसका मान लिया स्टैंडर्डेबल साइज है रे का। अब सा सा रे यहाँ से यहाँ तक ऐसे बोला हमने तो ये इसका स्टैंडर्डेबल साइज है। अब कोमल विकृत क्या होता है कि अपने निर्धारित समय से जो ध्वनियां निर्धारित स्थान से जो ध्वनियां नीचे की तरफ बोली जाएं उन्हें हम कोमल कहते हैं। अर्थात रे का अगर स्टैंडर्डेबल साइज ये है तो वो रे अगर यहाँ पे बोला जाएगा थोड़ा सा नीचे तो यह अपनी कोमल अवस्था में आ जाएगा, यह इससे ऊपर नहीं बोला जाएगा कभी भी।
तो कोमल विकृत स्वर वो स्वर होते हैं जो ध्वनियाँ अपने स्थान से हमेशा नीचे की तरफ बोली जाती हैं, और तीव्र विकृत इसका अपोजिट होता है, जो ध्वनियाँ अपने स्थान से हमेशा ऊपर की ओर बोली जाती हैं। अब कोमल विकृत में हमारे पास चार स्वर ऐसे होते हैं, रे, गा, धा, नी, जो हमेशा अपने स्थान से नीचे की तरफ ही बोले जाते हैं। जैसे अगर रे का स्टैंडेबल साइज है तो रे नीचे बोला गया, इसके बाद अगर गा का ये साइज है या ये स्थान है निर्धारित तो गा यहाँ बोला जाएगा। तो इन चीज़ों को हम कोमल विकृत स्वर कहते हैं और इनको लिखते समय प्रदर्शित करने के लिए कि हमें देखने से ही पता लग जाए कोमल है, तो इनके नीचे हम एक लेटी रेखा का प्रयोग कर देते हैं। लेटी रेखा का प्रयोग करने से हमें पता लग जाता है कि ये जो स्वर बोले जा रहे हैं ये कोमल विकृत स्वर हैं। अब इसके बाद आता है तीव्र विकृत स्वर। तीव्र विकृत स्वर हमारे पास चार तो हमने यहाँ से यहाँ पे ले ही लिए, अब एक बचता है माँ। तो विकृत जो स्वर है वो है हमारे जो सात सातों स्वर हैं हमारे पास, जितने टोटल बारह स्वर हैं उनमें से माँ। माँ की ध्वनि एक ऐसी ध्वनि होती है जो तीव्र विकृत होती है, अर्थात जब भी यह ध्वनि अपने निर्धारित स्थान से ऊपर की तरफ बोली जाएगी, या तीव्र विकृत स्वर वो स्वर होते हैं जो अपने निर्धारित स्थान से हमेशा ऊपर की तरफ ही बोले जाते हैं, वो नीचे नहीं बोले जाते। ऐसी ध्वनियों को हम तीव्र विकृत कहते हैं। और हमारे पास संगीत में ऐसी ध्वनि एक ही है जिसका नाम है माँ स्वर। सपोज करो अगर हमारे पास ये माँ का साइज है, इसको मान लेते हैं ये हमारे पास माँ स्वर है, यह इसका निर्धारित स्थान है, हमेशा यहीं बोली जाती है, तो यह ध्वनि इससे नीचे नहीं बोली जाएगी, यह इससे ऊपर बोली जाएगी। अगर यहाँ पर हम माँ को बोलेंगे तो यहाँ पर भी माँ की ही ध्वनि होगी, लेकिन यह यहाँ से थोड़ी सी तेज होगी तो यह तीव्र विकृत हो जाएगी, यानी तेज इसका बदला हुआ रूप। और तीव्र विकृत स्वर को हम लिखते समय जब प्रदर्शित करते हैं तो उसके ऊपर हम लेटी रेखा का प्रयोग कर देते हैं, जिससे हमें पता लगता है कि यह तीव्र विकृत स्वर है। तो आशा है कि आप सबको स्वर का लेसन अच्छे से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।